दोस्तों, Mobile Technical Guru में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप जियो फ़ोन चलाते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में जियो फ़ोन के ऐसे सीक्रेट ट्रिक के बारे में बताने वाला हूँ जो आप नहीं जानते हैं। अगर इस ट्रिक को आप सीख लेते हैं तो आपको जियो फ़ोन चलाने में बहुत ही मज़ा आएगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप लाइक कर दें और इस वीडियो को सभी ग्रुप में शेयर कर दें। यदि हमारे चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब के बगल में जो घंटी का आइकान देख रहे हैं इस पर भी आप क्लिक करके आल वाले बटन पे दबा दीजिए, ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपके Mobile फ़ोन पे सबसे पहले जाए। तो दोस्तों, ज़्यादा देर न करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pradeepmauryak। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जियो कीपैड फ़ोन है। दोस्तों जिसके पास भी जियो Mobile फ़ोन है उसके लिए वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। दोस्तों आप जब भी जियो फ़ोन में यूट्यूब चलाते हैं, यूट्यूब पे अलग-अलग तरीके का वीडियो प्ले करते हैं, तो कुछ दिन के बाद आपका Mobile फ़ोन ज़्यादा गर्म होने लगता है, स्लो काम करने लगता है। तो चलिए यहाँ पे वो ट्रिक हम आपको बता देते हैं कौन सा ट्रिक है जिससे आपको फ़ायदा होने वाला है। तो चलिए यहाँ पे हम यूट्यूब को ओपन कर लेते हैं। ध्यान दीजिएगा, बहुत ही कमाल का यहाँ पे हम आपको ट्रिक दिखा रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक कॉर्नर में एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, गोल सा डब्बे सा बना हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे कॉर्नर में एक ऑप्शन है, गोल सा डब्बा सा बना हुआ, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे, ध्यान दीजिएगा, बहुत ही कमाल का ट्रिक बता रहा हूँ, ठीक है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग का, ठीक है। डाउन एरो से जब नीचे आएंगे तो यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे दो तीन ऑप्शन मिलेंगे, लेकिन आपको दूसरे नंबर पे आपको क्लिक करना है हिस्ट्री एंड प्राइवेसी पे, ठीक है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा क्लियर वॉच हिस्ट्री का, ठीक है, इस पे आपको क्लिक करना और जो भी आप सर्च किए रहेंगे, यूट्यूब पे वीडियो देखे रहेंगे, उनकी जो फाइल टेम्प्रोरी बनी रहती है उसे आपको क्लियर कर देना है। अब और आपको नीचे आना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लियर सर्च हिस्ट्री, दोस्तों इसे भी आपको क्लियर कर देना है, ठीक है। जो भी आप यूट्यूब पे कोई भी गाना, कोई भी वीडियो सर्च किए रहते हैं, उनकी टेम्प्रोरी फाइल आपके फ़ोन मेमोरी में सेव हो जाता है और आपका यूट्यूब 20 एम बी से सीधे 200 एम बी, 300 एम बी का बन जाता है और आपका फ़ोन स्टोरेज भरने लगता है। और कुछ दिन के बाद आपका जो फ़ोन मेमोरी है उसमें जगह न होने के कारण आपका यूट्यूब नहीं चलता है, रुक रुक के चलता है, बफरिंग करता है, तो इसे आपको क्लियर कर देना है। अब यहाँ पे और आपको नीचे आना है, यहाँ पे पुश वॉच हिस्ट्री को आपको बंद कर देना है, ठीक है, टर्न ऑफ कर देना है, ठीक है, दोनों ऑप्शन को आपको ऑफ कर देना है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं ये दोनों ऑप्शन बंद हो चुका है। दोस्तों इस तरीके से आप अपने Mobile फ़ोन में यूट्यूब को और फास्ट तरीके से चला सकते हैं। और जब भी आप अपने Mobile फ़ोन में इंटरनेट का इस्तेमाल करेंगे, इंटरनेट डेटा को कनेक्ट करने के बाद जब यूट्यूब को चलाएंगे तो आपका यूट्यूब में कोई भी वीडियो बफरिंग नहीं करेगा और जल्दी जल्दी वीडियो प्ले होगा। दोस्तों, अगर इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो को सभी ग्रुप में शेयर कर दें ताकि और भी लोगों को इसके बारे में पता चल सके। यदि हमारे चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के बगल में जो घंटी का आइकन है उसे ज़रूर दबा लें ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सीधे आपके Mobile पे जाए। तो दोस्तों, मिलते हैं कुछ इसी टाइप की वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो।